Hello friends, welcome to my official YouTube channel. DFCCIL का junior executive signal and telecommunication का जो रिजल्ट आपका बचा हुआ था फाइनली वो भी रिलीज़ कर दिया गया है। 27 सितंबर से और 30 सितंबर 2021 तक जो आपका एग्ज़ाम हुआ था junior executive signal and telecommunication का, उसका रिजल्ट, रिटन एग्ज़ाम का रिजल्ट जो है वो आपका डिक्लेयर कर दिया गया है। और यहाँ पर टोटल 143 स्टूडेंट्स शॉर्टलिस्ट किए गए हैं डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। 120 नंबर का आपका पेपर हुआ था। सबसे पहले हम बात कर लेंगे कट ऑफ की। अनरिजर्व कैटेगरी यानी कि you are category का जो कट ऑफ गया है 55.5, EWS 44.75, OBC 52.25, SC 47.5, ST 39.25 और PWD इसका आप देख सकते हैं PWBD person with benchmark disability 37.0, ex serviceman का गया है 43.750। आप देख सकते हैं ये है कट ऑफ। और यहाँ पर पूरी लिस्ट दी गई है जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं। लिस्ट के साथ साथ आपको बताया गया है कि इस डेट पर आपको यहाँ पर प्रेजेंट रहना है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। इसके अलावा कोई भी क्वेरी है तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी दी गई है dfccil dot exam help desk two zero two one at the rate Gmail dot com. आप यहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। अब ये देखिए, ये आपके सामने पूरी यहाँ पर लिस्ट दी गई है। ये रोल नंबर दिए गए हैं, नेम दिया गया है और डेट दी गई है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की और मेडिकल एग्जामिनेशन की। और आपको कहाँ पर पहुँचना है ये एड्रेस दिया गया है, DFCCIL third floor, Supreme Court metro station building complex, New Delhi double one triple zero one by nine thirty A M. सुबह साढ़े नौ बजे तक आपको पहुंच जाना है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। अब जैसे सपोज़ ये फर्स्ट नेम है अंकित जगवानी, इनको 9 मई बाईस दो हज़ार बाईस को प्रेजेंट होना है सुबह साढ़े नौ बजे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए और मेडिकल टेस्ट होगा इनका 10 मई 2022 को। तो ये पूरी आपकी लिस्ट दी गई है। टोटल यहाँ पर कैंडिडेट्स हम देख सकते हैं कितने हैं यहाँ पर टोटल कैंडिडेट्स 143 टोटल यहाँ पर कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए गए। इसके अलावा आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं जो आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम पर चाहिए होंगे, वो सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है। आप देख सकते हैं पूरा ही आपको लिस्ट जो भी दिया है वो आपको पूरा यहाँ पर लेके जाना है। कोई और क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and thank you for watching.